हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में सीखेंगे कि इंस्टाग्राम आईडी परमानेंट के लिए डिलीट कैसे करते हैं, चाहे वो डिलीट करना हो या आईडी को डीएक्टिवेशन करना हो, तो इसी में से इसी मेथड से आप लोग कर सकते हैं। हम लोगों को इंस्टाग्राम आईडी डिलीट करने के लिए सबसे पहले इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद में आप लोगों को दिख रहा है अपना प्रोफाइल पिक्चर, वहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आप जो इंस्टाग्राम में फ़ोटो या वीडियो अपलोड करते हैं वो आप लोगों को शो करने लगेगा। ऊपर की साइड में तीन लाइन दिखाई दे रहा है, वहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में एक ऑप्शन रहेगा सेटिंग एंड प्राइवेसी का, तो मेरा यहाँ पे ऊपर में दिखा रहा है सेटिंग एंड प्राइवेसी का, वहाँ पे आप लोगों को क्लिक करना है। तो आइए मैं सेटिंग और इस पर प्राइवेसी पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आप लोग ऊपर के साइड में दिख रहा होगा अकाउंट सेंटर, इस अकाउंट सेंटर में आप लोगों को क्लिक करना होगा। जैसे ही आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे तो कुछ नया पेज खुल के ओपन हो जाएगा। जैसे यहाँ पे देख पा रहे होंगे, यहाँ पे आप लोगों को खोजना है पर्सनल डिटेल्स। तो आप लोग अपने मोबाइल में देख लेना कि पर्सनल डिटेल्स कहाँ पे है, उसको चूज करना है और पर्सनल डिटेल्स को क्लिक करना है। तो आइए इसको क्लिक करते हैं। जैसे ही आप लोग इसको क्लिक करेंगे एक नया पेज फिर से खुल के आ जाएगा। उसके बाद में सबसे नीचे यहाँ पे अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल का एक ऑप्शन है, वहाँ पर हम लोगों को क्लिक करना है। अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल को जैसे ही हम लोग क्लिक करेंगे उसके बाद फिर से हम लोग के सामने एक नया पेज खोल के आ जाएगा। अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल को क्लिक करने के बाद में यहाँ पे दो ऑप्शन मिल रहा है, उसमें से नीचे वाला डीएक्टिवेशन और डिलीशन के ऑप्शन पर हम लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को इंस्टाग्राम आईडी दिखाई देने लगेगा। मेरा इंस्टाग्राम आईडी फेसबुक के साथ लिंक है, इसलिए दो प्रोफाइल यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो मुझे इंस्टाग्राम आईडी को डिलीट करना है, तो मैं यहाँ पे इंस्टाग्राम आईडी या इंस्टाग्राम को सिलेक्ट कर लूँगा। इंस्टाग्राम प्रोफाइल को क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को नीचे दो ऑप्शन मिलेंगे, एक डीएक्टिवेट अकाउंट और दूसरा डिलीट अकाउंट। तो मुझे परमानेंट अपना अकाउंट डिलीट करना है, तो मैं यहाँ पर डिलीट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करूँगा। आप लोग को डीएक्टिवेट करना रहेगा तो डीएक्टिवेट अकाउंट को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो आइए मैं डिलीट अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे कुछ रीज़न आप लोगों को चूज करना होगा। यहाँ कुछ रीज़न आप लोगों को दिया गया है, तो मैं इसमें से एक रीज़न चूज कर लेता हूँ। मैं यहाँ पर प्राइवेसी कंसर्न ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। आप लोग देख पा रहे होंगे सबसे नीचे से ऊपर यहाँ पर। उसके बाद कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में फिर से एक बार कंटिन्यू के ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे कुछ करना नहीं है, बस कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब कंटिन्यू के ऑप्शन खोलने के बाद यहाँ पे आप लोगों को इंस्टाग्राम आईडी का पासवर्ड आप लोगों को यहाँ पर फिल करना होगा। तो मैं यहाँ पर अपना इंस्टाग्राम पासवर्ड को पहले तो मैं फिल कर लेता हूँ। मेरा पासवर्ड सेट हो गया है। अब मैं यहाँ पे कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करूँगा, यहाँ पे देख रहे हैं कंफर्म परमानेंट अकाउंट डिलीशन का पॉपअप आप लोगों के सामने दिख रहा है। तो यहाँ पर मैं जैसे ही डिलीट अकाउंट पर क्लिक करूँगा, वैसे ही अगले तीस दिन के अंदर में इंस्टाग्राम आईडी हमेशा या परमानेंट के लिए डिलीट हो जाएगा। तो इसको डिलीट होने के लिए एक महीना का टाइम लेगा। अगर आप लोग इस डिलीट को कैंसिल करना चाहते हैं तो आप लोगों के पास एक महीना का टाइम है या तीस दिन का समय रहेगा। तो उस तीस दिन के अंदर में आप लोग इस डिलीट अकाउंट को कैंसिल भी कर सकते हैं। और अगर डिलीट करना है तो ऑटोमेटिक तीस दिन के बाद में ये अकाउंट डिलीट हो जाएगा।